चोथा आयनन उर्जा या आयनन विभव आयोनाजेशन एनर्जी और आयोनाजेशन पोटेंशिल गैसी अवस्था में किसी विलगित पर्माणू के सबसे दुर्बलता से बंधे इलेक्ट्रोन को बाहर निकालने के लिए जितनी उर्जा की आविशक्ता होती है उसे आयनन उर्जा या आयनन विभव कहते हैं विलगित पर्माणू प्राप्त करने के लिए ठोस तथा द्रव तत्वों को गैस में परिवर्थित किया जाता है एवं यदी तत्व अनू रूप में हो तो उसे पहले पर्माणू के रूप में वियोजित किया जाता है आयनन उर्जा की इकाई इलेक्ट्रोन वोल्ट ई भ प्रत्रों के संख्या बढ़ने के साथ साथ कक्षाओं की संख्या भी बढ़ती जाती है। प्रत्रों से नीचे आने पर आयनन उर्जा का मान कम होता जाता है। इलक्ट्रों पर नाभी की आकर्शन बढ़ जाने के कारण बाहरी कोश के इलक्ट्रों को निकालने के लिए अधिक उर्जा की आविशक्ता होती है। इसलिए आवर्थ में बाई से दाई और जाने पर प्राया आयनन उर्जा का मान बढ़ता जाता है। आयनन उर्जा किसी विलगित परमानू के बाहरी कोश से एक इलक्ट्रों बाहर निकालने के लिए आवश्यक उर्जा आयनन उर्जा कहलाती है। दुतिये इलेक्ट्रोन को बाहर निकालने के लिए आवश्यक उर्जा को दुतियक आयनन उर्जा कहते हैं प्रथम इलेक्ट्रोन के निकलने के बाद परमानू पर इकाई धनावेश बढ़ जाता है जिससे इलेक्ट्रोनों पर नाभिकी आकर्शन बढ़ जाता है जिसके फलस्वरुप दृतिय इलेक्ट्रोन को बाहर निकालने के लिए प्रत्थम इलेक्ट्रोन की अपेक्षा अधिक उर्जा की आविशक्ता होती है सोडियम की दृतिय काइनन उर्जा 4563 किलो जूल प्रती मोल है आइनन उर्जा का मान समानेत तह वर्ग में उपर से नीचे आने पर घटता है तथा आवर्थ में बाये से दाए जाने पर बढ़ता है पांचवां इलेक्ट्रोन बंधुता इलेक्ट्रोन एफिनिटी हम जानते हैं कि धात्वें इलेक्ट्रॉन त्याग कर धन आयन बनाती है समू एक वद दो के तत्वों के बाहरी कोश में एक वद दो इलेक्ट्रॉन होते है ये इलेक्ट्रॉन त्याग कर एक संयोजी प्लस वन वद्वी संयोजी प्लस टू आयन बनाते है ये सभी तत्व आवर्सार्णी में बाई और स्थित हैं ये इलक्ट्रोन ग्रहन कर रिन आयन बनाती है परमाणू में एक इलक्ट्रोन को जोड़ने से बने हुए आयन पर एक रिनावेश आता है तथा उर्जा निकलती है निकली हुई यह उर्जा इलक्ट्रोन बंधुता कहलाती है सामानेता किसी आवर्त में बाईं से दाईं ओर जाने पर इलक्ट्रोन बंधुता का मान बढ़ता है और किसी वर्ग में उपर से नीचे आने पर इसका मान कम होता है इलक्ट्रोन बंधुता जब विलगित परमाणू में एक इलक्ट्रोन डाला जाता है तब मुक्त उर्जा को इलक्ट्रोन बंधुता कहते हैं किसी विलगित परमाणू में एक इलक्ट्रोन प्रवेश करने पर जितनी उर्जा मुक्त होती है उसे प्रथम इलक्ट्रोन बंधुता कहते हैं ओक्सीजन के लिए प्रथम इलेक्ट्रोन बंधुता का मान रिण 142 किलो जूल प्रती मोल है। इस प्रकार ओक्सीजन रिणायन में एक और इलेक्ट्रोन डाला जाए तो मुक्त उर्जा को दुत्यक इलेक्ट्रोन बंधुता कहते हैं। ओक्सीजन की दुत्यक इलेक्ट्रॉन बंधुता का मान धन 710 किलो जूल प्रती मोल है। इलेक्ट्रॉन बंधुता का मान वर्ग में उपर से नीचे जाने पर कम होता है। आवर्थ में बाएं से दाएं जाने पर इसका मान बढ़ता है। इसे अधिक समझने के लिए आईए इसके मानों का अवलोकन करें। चट्मा विद्दुत रिणता इलेक्ट्रो नेगेटिविटी यदि दो अलग अलग प्रकार के परमानों के बीच एक सह संयोजक बंध हो तो किसी एक परमानों की साजे के इलेक्ट्रॉन युग्म को अपनी और आकरशित करने की प्रवरिती दूसरे परमानों की इस प्रव क्लोरीन परमानों हाइड्रोजन परमानों की अपेक्षा साजे के इलेक्ट्रॉन युग्म को अधिक आकरशित करता है इसलिए इलेक्ट्रॉन युग्म के अधिक निकट रहता है वह परमानों जो साजे के इस इलेक्ट्रॉन युग्म को अपनी और आकरशित करता है अधि ये किसी परमाणू द्वारा साजे के इलेक्ट्रोन युग्म को अपनी ओर आकरशित करने और इस प्रकार आंशिक रणावेशित हो जाने की प्रवृती को विद्धुत रणता कहते हैं। समानेता किसी आवर्त में बाई से दाई ओर जाने पर विद्धुत रणता बढ़ती है और किसी वर्ग में नीचे आने पर इसका मान कम होता है। इलेक्ट्रोन बंधुत और विद्धुत रणता एक दूसरे से भिन्न है। मुक्त उर्जा है। इसकी इकाई एलेक्ट्रोन वोल्ट है। विद्धुत रिणात्मत्ता जब दो भिन पर्माणों सह सयोजक बंध द्वारा जुड़कर एक अणु का निर्मान करते हैं तब बंध द्वारा जुड़े दोनों इलक्ट्रॉन दोनों पर्माणों द्वारा समान रूप से साज़ा नहीं होते हैं अन्य शब्दों में हम कह सकते हैं कि साज़े के इलक्ट्रॉन युग्म अनु के मध्य में नहीं रहते बलकि अधिक इलक्ट्रॉन बंधुता वाले पर्माणों की ओर चले जाते हैं इस प्रकार योगिक में परमानों द्वारा इलक्ट्रोनों को अपनी और आकरशित करने की प्रवरिती को विद्धुत रिनात्मक्ता कहते हैं। इस प्रकार इलक्ट्रोनों द्वारा इलक्ट्रोनों को अधिक आकरशित करते हैं। विद्धुत रिनात्मक्ता का मान कम होना धातु का गुण है तथा उच्च विद्धुत रिनात्मक्ता होना ओधातु का गुण है। आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर विद्धू त्रणात्मक्ता का मान अधिक होता है क्योंकि बाएं से दाएं जाने पर परमानू का आकार घटता है समुह में उपर से नीचे जाने पर परमानू का आकार बढ़ता है जिससे विद्धुत रणात्मक्ता का मान कम होता है